नमस्कार दोस्तों, हमारी चनल इलाजिस्वार में आपका स्वागत है आजम तिखेंगे प्रसादी के लिए पंचामरुद बनाने की रेसिपिन तो पंचामरुद बनाने के लिए मैंने लिया है आदा कब दूर वन फॉट कब दखी दो टेबल स्पून सक्कर आज़ा टीश्पून जी और एक टेबल स्पून सहरु तो सबसे पहले हम एक बावल लेंगे और सभी चीजों को हम बावल में डालेंगे दूद, दही, सक्कर, घी, और सहरुद और उसी हम अच्छे से मिला देंगे हमने जो दही यूज किया है वो खट्टा नहीं होना चाहिए पंचामृत बनाना बहुत आतान है वो दो मिनित में बन जाता है तो प्रसादी के लिए पंचामृत तयार है गानी सिंग के लिए तो तूर्ची के पत्य हमने उपर रखे हैं जैसे पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और आमारी चैनल को सब्सक्राब ज़र करें आईसे नवीरे चिपिके साथ फिर मिलेंगे दोस्तों दने बाद